गुड मॉर्निंग, सुप्रभातम। तो आज जो क्वेश्चन आंसर सेशन है इसकी संबद्धता है modernhistory से, और modernhistory में भी मुख्य रूप से गवर्नर जनरल एंड वाइसराय से। और अक्सर आप देखेंगे कि इस प्रकार का क्वेश्चन रहता ही है। इसमें से कई ऐसे प्रश्न हैं जो सिविल सर्विसेज में भी पूछे गए हैं, यूपीपीएससी में भी पूछे गए हैं। ठीक है, तो आप लोग कोशिश कीजिएगा बनाने का, कितना बनता है, है ना, और एक्सप्लेनेशन भी सुन लीजिएगा जो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगा, खासकर उन लोगों के लिए जो सत्तरवीं bpsc अभी देने वाले हैं, है ना। तो आपका जो पहला क्वेश्चन है, हड़प नीति के अंतर्गत न हड़पा जाने वाला राज्य निम्नलिखित में से कौन सा था? इसका मतलब है क्वेश्चन पूछा जा रहा है कहां से? क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है वो पूछा जा रहा है डलहौजी से, है ना। इनमें से कौन सा ऐसा राज्य है जिसे हड़प नीति के तहत नहीं हड़पा गया है? आपके सामने विकल्प है अवध, झांसी, सतारा और नागपुर। नहीं, इसमें से कौन सा है जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति के तहत नहीं हड़पा गया? तो आपको जानकारी होगी कि अवध का जो विलय हुआ है वो कुशासन का आरोप लगाकर अवध का विलय किया गया था, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, अवध। ठीक है, 1856 में। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, देसी भाषा प्रेस अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? देसी भाषा प्रेस अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? आपके सामने विकल्प है 1884, 1875, 1882 और 1878। इसी को आप क्या कहते हैं? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट। इसी को कहा गया मुंह बंद करने वाला अधिनियम, गैगिंग एक्ट। ये खासकर वर्नाकुलर भाषा में छपने वाले अखबार पर लागू किया गया कि वह अखबार अगर ब्रिटिश विरोधी भावना का प्रचार प्रसार करती है तो मजिस्ट्रेट रिक्रूट किया गया, उसके अगेंस्ट क्या किया जाएगा? कार्रवाई की जाएगी, जिसके अगेंस्ट कहीं भी अपील नहीं किया जा सकता था। ठीक है, तो याद कीजिए 1878 लॉर्ड लीटन का काल था, है ना। और यहां पे एक और क्वेश्चन बन सकता है कि भारत का वो कौन सा समाचार पत्र है जो इस एक्ट का शिकार हुआ? तो याद कीजिए, आपने नाम सुना होगा सोम प्रकाश का। सोम प्रकाश ईश्वरचंद्र विद्यासागर का अखबार हुआ करता था। यह वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का क्या हुआ? शिकार हुआ। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गवर्नर जनरल अंग्रेजी के अतिरिक्त अरबी, फारसी एवं बंगाली भाषा का जानकार था?
कौन सा गवर्नर जनरल है जो अरबी, फारसी, बंगाली भाषा का जानकार था? आपके सामने विकल्प है रॉबर्ट क्लाइव, ये गवर्नर जनरल तो है ही नहीं, गवर्नर है। Lord Cornwallis, Lord William Bentinck और वारेन हेस्टिंग्स। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, याद रखिएगा, Warren Hastings. Warren Hastings English के अतिरिक्त अरबी भी जानता था, फारसी भी जानता था, बंगाली भी जानता था। ठीक है, आपको यह भी जानकारी होगी कि इसी के काल में Asiatic Society of Bengal 1784 William Jones ने स्थापित किया था। प्राच्य शिक्षा पे इन लोगों ने अपना कंसंट्रेशन किया, यहां के पुस्तकों के अनुवाद पे कंसंट्रेशन किया। आपने सुना होगा चार्ल्स डिकेंस ने भागवत गीता का अनुवाद किया, उसकी प्रस्तावना को लिखा कौन? वारेन हेस्टिंग्स ने। ठीक है, वारेन हेस्टिंग्स ने हितोपदेश का अनुवाद किया, सुने होंगे। तो आंसर क्या होगा? वारेन हेस्टिंग्स। अगला प्रश्न देखिएगा, यूरोप के एक अच्छे पुस्तकालय की अलमारी का केवल एक भाग यानी एक सेल्फ भारत और अरब के संपूर्ण साहित्य के बराबर है, यह कथन किसका है? यह भारतीय शिक्षा पर व्यंग्य है नहीं, यहां के साहित्य पर व्यंग्य है। यह लॉर्ड मैकाले कहता है, कहता है कि भाई इंग्लैंड के एक लाइब्रेरी के एक अलमीरे के एक सेल्फ का बुक भारत और अरब की तमाम बुक की तुलना में अधिक वैल्यूएबल है। तो आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड मैकाले, है ना। इसने यह भी स्टेटमेंट दिया था कि भारत के वैद्य को देखकर तो इंग्लैंड के बच्चे हंसेंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर पांच, किसने कहा था कि बैंटिक प्राच्य निरंकुशता में ब्रिटिश स्वतंत्रता की भावना भर दी? बैंटिक को जनरली बैंथमवादी माना गया है। बैंथमवादी कहने का मतलब है तर्कवाद, विज्ञानवाद, बुद्धिवाद, मानवतावाद में विश्वास रखने वाला, है ना। तो ये स्टेटमेंट जो दिया था किसने दिया था? ये स्टेटमेंट दिया था बैंटिक के लिए लॉर्ड मैकाले ने। ठीक है, नेक्स्ट जो प्रश्न है वो है क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस वायसराय के कार्यकाल में श्वेत विद्रोह हुआ? किस वायसराय के काल में श्वेत विद्रोह हुआ? Lord Curzon, Earl of Minto, Lord Ripon and Lord Hardinge. आप याद कीजिए एक इवेंट को, वो इवेंट है इल्बर्ट बिल, पढ़े होंगे 1883। इस बिल के जरिए खासकर यूरोपीय और भारतीय न्यायाधीशों में साम्यता को स्थापित करने की कोशिश की गई थी।
यह प्रावधान दिया गया था कि भारतीय जज भी यूरोपीय मामले की सुनवाई करेंगे, लेकिन इसके अगेंस्ट भारत में भी जो यूरोपीय थे वो विरोध कर रहे थे और इंग्लैंड के लोग भी क्या कर रहे थे, विरोध कर रहे थे। अंततः रिपन को झुकना पड़ा और यह प्रावधान देना पड़ा कि अगर यूरोपीय का कोई मामला कोर्ट में आता है तो 12 जजों का एक बेंच होगा जिसमें 7 क्या होंगे, यूरोपीय होंगे। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, लॉर्ड रिपन। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, जो आपका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7। यह कटाक्ष व्यंग कि भारतवासी किसी संविधान पर एकमत होने में असमर्थ हैं, किसने कहा था कि भारतवासी किसी भी संविधान पर एकमत होने में असमर्थ हैं? याद कीजिए 1919 का जब एक्ट आया था उसी वक्त यह प्रावधान आया था, चूंकि प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई थी और यह प्रावधान दिया गया था कि 10 वर्ष बाद एक आयोग का गठन होगा जो 1919 के एक्ट पर क्या करेगा, समीक्षा करेगा, विचार करेगा, कितना सफल रहा है, कितना फेल्योर रहा है, इसके क्या मेरिट है, डिमेरिट है। ठीक है, जाहिर सी बात है कि तब आयोग का गठन होना चाहिए था कब, 1929 में, लेकिन चूंकि ब्रिटेन में चुनाव होने वाला था तो 1927 में क्या हुआ, साइमन कमीशन का गठन हुआ। साइमन का भारत आगमन होता है 1928 में। यहां के तमाम पॉलिटिकल नेताओं से मिला, चूंकि तमाम पॉलिटिकल नेताओं से मिलकर ही संविधान, भारत के संविधान के संदर्भ में ब्लूप्रिंट का निर्माण करना था। लेकिन आपने सुना होगा नहीं, दिसंबर 1927 में मद्रास में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, एम ए अंसारी उसकी अध्यक्षता कर रहे थे और उसमें यह डिसीजन लिया गया कि हम लोग क्या करेंगे, साइमन का बहिष्कार करेंगे। साइमन गो बैक के नारे लगाए गए। साइमन दो बार भारत आया, दोनों बार वापस लौटा। तमाम पॉलिटिकल पार्टी से जो एक एकमत के हिसाब से बात होनी चाहिए थी हुई ही नहीं। तब भारत सचिव लॉर्ड बिरकेनहेड ने भारतीयों को अल्टीमेटम दिया और कहा कि अगर आप तमाम पॉलिटिकल दल आपस में मिलकर अगर संविधान का निर्माण कर सकते हैं तो करें, क्योंकि उसे लगता था कि भारतीय पॉलिटिकल दल एकमत हो ही नहीं सकते। लेकिन तब यह काम दिया गया मोतीलाल नेहरू को और मोती मतलब नेहरू रिपोर्ट 1928 में आया। इसका मतलब है कि यह स्टेटमेंट किसने दिया? आपके सामने विकल्प है साइक्स, साइमन, बिरकेनहेड और रेडिंग। याद कीजिएगा भारत सचिव बिरकेनहेड ने यह स्टेटमेंट दिया था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, भारत में सहायक संधि पर हस्ताक्षर सर्वप्रथम किसने किया था? भारत में सहायक संधि पर हस्ताक्षर सर्वप्रथम किसने किया था? इसी को कहते हैं सब्सिडियरी ट्रीटी। याद कीजिए सहायक संधि का जो कंसेप्ट दिया था वो दिया था फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने। ठीक है, लेकिन यह लोकप्रिय हुआ ब्रिटिश गवर्नर वेलेजली के काल में। वेलेजली ने सहायक संधि के आधार पर कई राज्यों को अपना शिकार बनाया। उसमें पहला राज्य हुआ करता था जिसको अपना शिकार बनाया वो कौन सा था? वो आपका था हैदराबाद, है ना। इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा? आपके सामने विकल्प है पेशवा, अवध का नवाब, हैदराबाद का निजाम, तंजौर का शासक। तो याद कीजिए क्या, हैदराबाद का निजाम जिसे शिकार बनाया गया था, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। और यह भी याद रखिएगा कि हैदराबाद के निजाम, हैदराबाद को ये जो बनाया गया शिकार सहायक संधि का, कब? 7998 में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा। निम्नलिखित में से डलहौजी की सबसे गंभीर राजनीतिक भूल कौन सी थी? यह आपको डिसाइड करना है। आपके सामने विकल्प है गोद लेने की प्रथा का निषेध, गोद निषेध नीति, बी है रेल सेवा का आरंभ, सी है बर्मा पर अधिकार का प्रयास, और डी है अवध का अधिग्रहण। नहीं, अब इसमें अगर हम ढूंढें कि सबसे बड़ी राजनीतिक भूल कौन, तो ध्यान रखिएगा अवध का अधिग्रहण, ठीक है। अवध का अधिग्रहण किया कैसे? कुशासन का आरोप लगाकर, नंबर वन। नंबर टू, उस वक्त सैनिक में, ब्रिटिश सेना में सर्वाधिक संख्या में जो सैनिक थे वो अवध के थे, जिनकी संबद्धता अवध के किसान परिवार से थी। कहने का मतलब ये सैनिक यूनिफॉर्म में क्या थे? किसान थे। जिन लोगों ने विरोध किया सैनिक विद्रोह में इनकी प्रबल भूमिका रही, तो आंसर क्या होगा? अवध का अधिग्रहण। अगला प्रश्न देखिएगा, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किस वायसराय के द्वारा पारित किया गया? अभी भी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने सुना है, नहीं? किसके काल में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट? लॉर्ड लीटन के काल में, 1878। और बाकी तो हम लोगों ने चर्चा किया ही है, है ना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किसके सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन की सदस्यता से बाहर रखा गया था? आपके सामने विकल्प है Lord Irwin, Lord Reading, Lord Chelmsford और सर जॉन साइमन। ठीक है, आप सोच सकते हैं कि किसके मतलब कि सुझाव पर भारतीयों को इससे अलग रखा गया। देख लीजिए क्या होना चाहिए, है ना। याद कीजिए दिसंबर 1927 साइमन कमीशन का गठन होता है, है ना, और इसमें कुल सात मेंबर हुआ करते थे, सातों गोरे हुआ करते थे, एक भी भारतीय उसमें शामिल नहीं था। इसीलिए इसको क्या कहते हैं? इसको व्हाइट कमीशन कहते हैं, है ना। ये लॉर्ड इरविन उस वक्त वायसराय हुआ करते थे, है ना। लॉर्ड इरविन के सुझाव पर क्या किया गया? भारतीयों को साइमन कमीशन में सदस्यता नहीं दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला प्रश्न है, प्रत्येक भारतीय भ्रष्टाचारी है, प्रत्येक भारतीय भ्रष्टाचारी है, स्टेटमेंट किसका है? आपके सामने विकल्प है Lord Cornwallis, Lord Wellesley, Lord Hastings, Lord Dalhousie. याद रखिएगा यह स्टेटमेंट है लॉर्ड कॉर्नवालिस का। किसका? लॉर्ड कॉर्नवालिस का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में गांधी इरविन समझौता को का अनुमोदन किया गया? गांधी इरविन समझौता याद कीजिए, इवेंट है सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान। आंदोलन हो रहा था, अलग-अलग क्षेत्र में मुद्दे बिल्कुल अलग-अलग थे, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? आंदोलनों का समुच्चय कहा जाता है, आंदोलन का सेट कहा जाता है। कहीं कर रोको आंदोलन चल रहा था, कहीं चौकीदारी कर रोको आंदोलन चल रहा था, कहीं वन कानून के अगेंस्ट आंदोलन चल रहा था, है ना। इसलिए अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग मुद्दे पे आंदोलन चल रहा था, तो ये आंदोलनों का सेट हुआ करता था। और <clears throat> इसी दौरान क्या होता है, गांधी इरविन पैक्ट होता है, है ना। और तब गांधी को सेकेंड गोलमेज सम्मेलन में जाने के लिए क्या करता है, अधिकृत करती है कांग्रेस, ठीक है। तो गांधी इरविन समझौता के लिए अनुमोदन, सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में महात्मा गांधी प्रतिनिधित्व करेंगे, इसका अनुमोदन किस कांग्रेस के अधिवेशन में किया गया? याद रखिएगा 1931, क्या कराची अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। इसी अधिवेशन में पहली बार क्या फंडामेंटल राइट का प्रस्ताव पारित किया गया, ठीक है। तो और इसी अधिवेशन में महात्मा गांधी को अधिकृत किया गया राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लेने के लिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। डलहौजी के समय टेलीग्राफ व्यवस्था लागू हुई थी, कहां से कहां तक? आपने पढ़ा होगा डलहौजी के काल में ही भारत में रेलवे ट्रैक का डेवलपमेंट हुआ। डलहौजी के काल में ही डाक तार व्यवस्था की शुरुआत हुई। ये डाक तार लाइन जब बिछना शुरू हुआ तो देखते क्या है, 4000 किलोमीटर में डाक तार लाइन का भी विस्तार हुआ, है ना। ये कलकत्ता से आगरा तक, आगरा से बॉम्बे तक, आगरा से दिल्ली तक, कलकत्ता से बॉम्बे तक, याद रखिएगा ये कलकत्ता से आगरा तक, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला प्रश्न आपका है, सिविल सर्विसेज व्यवस्था का जन्मदाता कौन था जो 1861 के एक्ट के बाद अंग्रेजी राज्य का आधार स्तंभ बन गया? नहीं, ये आईसीएस को इस्पात का चौखटा कहा गया है। भारत में ब्रिटिश व्यवस्था को स्थापित करने में ये अपना योगदान देंगे और यही वजह था कि ये कोशिश की गई कि इसमें भारतीयों का प्रवेश ना हो। जो भी आईसीएस बने वो क्या बने, यूरोपीय बने, है ना, ब्रिटिश बने। तो इसका जन्मदाता कौन था? कौन मनीष? भारत में सिविल सेवा का जन्मदाता, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16, अंग्रेजी राजदूत जिसने शिवाजी के राज्याभिषेक समारोह में ईस्ट इंडिया कंपनी के उपहारों के साथ रायगढ़ में भाग लिया था। आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा कि शिवाजी का राज्याभिषेक कब हो रहा है, रायगढ़ में हो रहा है 1674 में, 1674 में। कहां? रायगढ़ में। नहीं, बनारस का एक विद्वान हुआ करता था, उसका नाम था गंगा भट्ट।
नहीं, जिसने राज्याभिषेक करवाया। इसमें एक ब्रिटिश राजदूत उपहारों के साथ वहाँ पहुँचा, उसका नाम था, याद रखेंगे, ऑक्सेनडेल। ऑक्सेनडेल। नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, 1843 के इंडिया एक्ट 5 ने किस बात को अवैध कर दिया? 1843 का इंडिया एक्ट 5 ने किस बात को अवैध कर दिया? यानी भारत में वो अवैध है क्या? बाल विवाह, बहु विवाह, सती प्रथा या दास प्रथा? तो ध्यान रखिएगा कि 1843 ये इस वक्त गवर्नर जनरल है लॉर्ड एलनबरो, है ना। इसी के काल में दास प्रथा को क्या कर दिया गया? अवैध घोषित कर दिया गया। याद रखिएगा, पहली बार दास प्रथा पर प्रतिबंध की जो मतलब कि सैद्धांतिक चर्चा हुई वो ही कब? 1833 के एक्ट में, है ना। दास प्रथा बिल्कुल अवैध घोषित हो गया कब? 1843 में। चलिए क्वेश्चन नंबर 18, द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध कब लड़ा गया? द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध कब लड़ा गया? आपके सामने विकल्प है 1875 टू 1877, 1878 से 1880, 1882 से 1884, 1886 से 1888। आप सोच सकते हैं कब लड़ा गया ये आपका द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध। याद रखिएगा 1878 से लेकर कब तक? 1880 तक ये युद्ध लड़ा गया है, ठीक है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन और याद रखिएगा कि भाई ये जो आंग्ल अफगान युद्ध हुआ तो अफगान शासक जो शेर खां हुआ करता था उसकी हार हो गई, वो भागकर कहाँ चला गया? तुर्किस्तान चला गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, टीपू सुल्तान के साथ मंगलौर की संधि करने वाला मद्रास का गवर्नर कौन था? सोचिए, Lord Harris, Lord Hamilton, Lord Macartney, Lord Stephens, इसमें से कौन सा होना चाहिए? ये आपके सामने विकल्प है, ठीक है। ये मैंगलोर की संधि हो रही है कब? 1784, है ना। किसके साथ? टीपू सुल्तान के साथ। और उस वक्त मद्रास का जो गवर्नर हुआ करता था उसका नाम था लॉर्ड मैकार्टनी। ये मद्रास का गवर्नर था। और उस वक्त governor general of India, sorry, ये उस वक्त गवर्नर जनरल जो हुआ करता था उसका नाम क्या था? उसका नाम था वारेन हेस्टिंग्स। वारेन हेस्टिंग्स को यह संधि पसंद नहीं थी, इसलिए उसने कहा था ये लॉर्ड मैकार्टनी कैसा आदमी है, इसने क्यों यह संधि की, इस संधि के आधार पे तो हम कर्नाटक को खो देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, लायल कमीशन का क्या मुद्दा था आपके सामने है। लायल कमीशन का क्या मुद्दा था? दुर्भिक्ष, राजस्व व्यवस्था, न्याय संबंधी सुधार और कानून व्यवस्था। अक्सर क्वेश्चन पूछता है ऐसे कमीशन से, आयोग से जिसकी संबद्धता किस सब्जेक्ट मैटर से है। सोचिए थोड़ा सा क्या होना चाहिए। ये लॉर्ड एल्गिन वायसराय हुआ करते थे, उनके काल में इस आयोग का गठन हुआ था। और ये जो लॉर्ड लायल है ये पंजाब का उप गवर्नर हुआ करता था। इसी की अध्यक्षता में लायल कमीशन का गठन हुआ था, जिसकी संबद्धता थी किससे? दुर्भिक्ष से, अकाल से। एकदम ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन खूब पूछता है, ठीक है। और ये जो कमीशन बना था, ये कमीशन बना था कब? 1879, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। हाँ, किसके शासनकाल में भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई? किसके शासनकाल में भारत की राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली ट्रांसफर कर दिया गया? एकदम कॉमन क्वेश्चन है। आपके सामने विकल्प है Lord Chelmsford, Lord Reading, Lord Hardinge, इनमें से कोई नहीं। याद कीजिए 1911 दिल्ली दरबार, ये थर्ड दिल्ली दरबार है। जॉर्ज पंचम की उपस्थिति भी थी। इसी दिल्ली दरबार में क्या किया था, क्या गया था? बंगाल विभाजन को निरस्त कर दिया गया। बंगाल विभाजन जो हुआ था उसको निरस्त किया गया और मुसलमानों को संतुष्ट करने के लिए राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली ट्रांसफर कर दिया गया, ताकि मुसलमान अपने पुराने दिनों को याद करके खुश हो जाएं, जो मुगलिया आन बान शान का केंद्र हुआ करता था। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश संसद द्वारा पारित अधिनियम के अंतर्गत ईस्ट इंडिया कंपनी कब एक व्यापारिक कंपनी नहीं रह गई? यहां कहने का मतलब है एकाधिकार प्राप्त व्यापारिक कंपनी के रूप में, है ना। आप याद कीजिए कि ईस्ट इंडिया कंपनी को बिल्कुल व्यापारिक मोनोपोली थी, ब्रिटेन की एकमात्र कंपनी होगी जो एशियाई व्यापार के साथ जुड़ेगी जब तक के लिए उसके पास चार्टर है या चार्टर का नवीनीकरण हो रहा है। ठीक है, 1813 का एक्ट आया, मुक्त व्यापार की पॉलिसी दी गई, ईसाई मिशनरी के लिए भारत का दरवाजा खोल दिया गया। अब कोई भी ब्रिटिश पूंजीपति भारत में जमीन भी खरीद सकता था, पढ़े होंगे, है ना। वही 1813 का एक्ट है जब पहली बार ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा भारत में शिक्षा के क्षेत्र में कुछ करने का प्रावधान आ गया कि एक लाख रुपया प्रतिवर्ष शिक्षा के प्रोत्साहन के लिए कंपनी व्यय करेगी, ठीक है। और साथ ही साथ ईस्ट इंडिया कंपनी की व्यापारिक मोनोपोली समाप्त कर दी गई। सिर्फ भारत के चाय व्यापार पे और चाइना के व्यापार से उसकी मोनोपोली होगी, बाकी व्यापार पर से उसकी मोनोपोली समाप्त कर दी गई। तो आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा 1813 का एक्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी का अधिकार किस संधि के अंतर्गत प्राप्त हुआ था? आपके सामने अलीनगर की संधि, फैजाबाद की संधि, इलाहाबाद की संधि, बनारस की संधि, किस संधि के तहत? तो याद रखिएगा कौन सी संधि है? इलाहाबाद की संधि 1765, बक्सर युद्ध के बाद होता है। इलाहाबाद की संधि दो से की गई थी, एक मुगल शासक शाह आलम द्वितीय और दूसरा अवध का नवाब शुजाउद्दौला के साथ किया गया था, है ना। और आपने पढ़ा होगा कि शाह आलम द्वितीय से जो इलाहाबाद की संधि हुई, शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी दे दी, है ना। इसका मतलब रेवेन्यू राइट किसके पास आ गया? ईस्ट इंडिया कंपनी के पास आ गया। एक क्वेश्चन यहां बन सकता है कि आखिर ईस्ट इंडिया कंपनी को निजामत का राइट किसने दिया? दीवानी का राइट तो मुगल शासक ने दिया इलाहाबाद की संधि के तहत, तो फिर निजामत का अधिकार किसने दिया? उस वक्त बंगाल का नवाब हुआ करता था नज्म उद्दौला। ध्यान रखिएगा कि नज्म उद्दौला ने क्या दिया? निजामत का राइट दे दिया, यानी कंपनी को दीवानी का भी राइट मिल गया, कंपनी को निजामत का राइट मिल गया। मतलब स्पष्ट हो गया कि अब ईस्ट इंडिया कंपनी एक प्रादेशिक पावर बन गई, बंगाल, बिहार, उड़ीसा की एक पॉलिटिकल पावर बन गई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला जो आपका प्रश्न है वो है, लॉर्ड वेलेजली के मैसूर के सुल्तान के साथ हुए युद्ध में जिसमें टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई थी, किसने मुख्य अंग्रेजी सेना का कमान संभाला था? कहने का मतलब ब्रिटिश सेना का मेन कमांडर कौन हुआ करता था? कब? टीपू सुल्तान की जिस युद्ध में मृत्यु हो गई, इसका मतलब क्या है? एंग्लो मैसूर बार फोर्थ, सत्रह सौ निन्यानवे, सेवनटीन एंड नाइनटी नाइन। आपने पढ़ा होगा श्रीरंगपत्तनम के फाटक पर कौन हुआ? टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई, नहीं मार दिया गया। सेना का मेन कमांडर कौन था? याद रखिएगा Arthur Wellesley, general Harris, general Stuart, ये तीनों सेना के कमांडर थे, लेकिन मेन कमांडर हुआ करता था कौन? आर्थर वेलेजली, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा।
निम्नलिखित में से किसने लक्ष्मीबाई के पति के मृत्यु के उपरांत उसके दत्तक पुत्र को उत्तराधिकार से वंचित किया तथा बाद में राज्य को अपने कब्जे में ले लिया? ये तो आपने पढ़ा ही है, राज्य को अपने कब्जे में ले लिया कौन? लॉर्ड डलहौजी, है ना, पता होगा। गंगाधर राव, गंगाधर राव लक्ष्मीबाई के पति का नाम है, दामोदर राव पुत्र का नाम है। इस पुत्र को ब्रिटिश हुकूमत ने मान्यता नहीं दी और उसके राज्य पे क्या कर लिया? कब्जा कर लिया। रीजन किसका था? डलहौजी का था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन नंबर है 26। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, देखिएगा कौन सा कथन सही है गलत है, कूट में आपको आंसर बनाना है। पहला कथन है, लॉर्ड डलहौजी की सरकार ने जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट पारित किया जिसने सिपाहियों को सरकार की आवश्यकता के अनुसार किसी भी स्थान पर सेवा देने के लिए बाध्य किया। आपको पता होगा डलहौजी ने नहीं, लॉर्ड कैनिंग ने 1856 में यह एक्ट उसी वक्त आया था जब यह कहा गया कि भारतीय सैनिकों को आवश्यकता अनुसार कहीं भी रिक्रूट किया जा सकता है। इसका मतलब है कि यह गलत है, यह कैनिंग के काल का प्रावधान है। दूसरा है, लॉर्ड कैनिंग की सरकार द्वारा पारित पोस्ट ऑफिस एक्ट ने सिपाहियों को उपलब्ध मुफ्त डाक सेवा की सुविधा वापस ले ली। याद कीजिए, ये जो पोस्ट ऑफिस एक्ट है 1854 में डलहौजी के काल में आया है, कैनिंग के काल में नहीं आया है। आपने पढ़ा होगा कि अब सिपाहियों को भी अतिरिक्त स्टाम्प ड्यूटी देना पड़ेगा, है ना। इसका मतलब दोनों गलत है, ना एक और ना दो। क्वेश्चन नंबर 27, फरवरी 1947 में निम्न में से किसने यह महत्वपूर्ण घोषणा की? महामहिम की सरकार का यह स्पष्ट आशय था कि जून 1948 तक जिम्मेदार भारतीय हाथों में सत्ता के हस्तांतरण के लिए आवश्यक कदम उठाए जाएं। और तब आप देखते क्या माउंटबेटन का आगमन होता है भारत की स्वतंत्रता के संदर्भ में, है ना। ये उस वक्त याद कीजिए कि क्लीमेंट एटली प्रधानमंत्री हुआ करते थे और इनकी संबद्धता लेबर पार्टी से थी। इन्होंने यह स्पष्ट रूप से यह कहा था कि अब हमारे पास दो ही उपाय है, या तो ताकत के बल पर हम भारत को नियंत्रण में रखें या हम भारत को छोड़ दें। और तब उन्होंने घोषणा की थी कि जून 1948 तक भारत को स्वतंत्र कर दिया जाएगा, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा? क्लीमेंट एटली। चल क्वेश्चन नंबर 28, यह भी आपका कथन है, दिए गए कूट में कौन सा सही होगा आंसर बनाना है। कथन है, इंडियन हाई कोर्ट एक्ट के अंतर्गत 1861 में उच्चतम न्यायालय तथा सदर दीवानी न्यायालय का क्या किया गया? समापन कर दिया गया और उसके स्थान पर कलकत्ता, बंबई, मद्रास में उच्च न्यायालय का गठन हुआ। बिल्कुल सही है। 1861 का हाई कोर्ट एक्ट याद कीजिए, सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट कलकत्ता समाप्त कर दिया गया। सदर दीवानी, सदर निजामत समाप्त कर दिया गया। यह प्रावधान दिया गया कि तीनों ही प्रेसिडेंसी में क्या होगा, हाई कोर्ट का गठन किया जाएगा, हाई कोर्ट की स्थापना की जाएगी, जहां एक मुख्य न्यायाधीश होंगे और पंद्रह अतिरिक्त न्यायाधीश होंगे, ठीक है। और इसी क्रम में कलकत्ता, दिल्ली, कलकत्ता, मद्रास और बंबई में हाई कोर्ट की स्थापना हुई, मतलब यह सही है। दूसरा है 1867 में सिविल प्रक्रिया संहिता तथा दंड प्रक्रिया संहिता प्रख्यापित किए गए। नहीं, ये अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ उनसठ में किया गया था, ठीक है, इसका मतलब ये गलत है। तो आंसर क्या हो जाएगा, केवल एक। नेक्स्ट देखिएगा, भारत में अंग्रेजी शिक्षा को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किसने यह नियम प्रारंभ किया कि सभी लोक सेवाएं एक शिक्षा परिषद द्वारा कराए गए मुक्त प्रतियोगिता परीक्षा से भरी जाएंगी और अंग्रेजी के ज्ञान को वरीयता दी जाएगी? आप याद कीजिए 1833 का एक्ट आया था पहली बार, जिसमें प्रतियोगिता परीक्षा की बात की गई, जिसमें यह कहा गया कि क्राउन की देशी प्रजा, विदेशी प्रजा, किसी प्रकार का भेदभाव लिंग के आधार पे, जाति के आधार पे, रंग के आधार पर नहीं होगा। प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पे आधिकारिक पद ग्रहण कर सकते हैं। यानी पहली बार मानवता की बात की गई, मानवाधिकार की बात की गई 1833 के एक्ट में। लेकिन अधिकारियों का मनोनयन ही होता रहा, चयन नहीं हुआ, प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत नहीं हुई। 1853 का एक्ट आया, तब यह प्रावधान हुआ कि भाई अधिकारियों का चयन होगा, मनोनयन नहीं होगा। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के इस राइट को समाप्त कर दिया गया और तब 1855 से प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत हुई। नहीं, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की शुरुआत हुई जो लंदन में आयोजित होता था। जो सिलेबस थे, जो लैंग्वेज था, वो क्या था? ब्रिटिश नागरिकों के लिए पॉजिटिव था, भारतीयों के लिए अनुकूल नहीं था। अंग्रेजी के जानकार लोग ही एग्जामिनेशन दे सकते थे आधिकारिक पद के लिए। ये बता सकते हैं किसके काल में? अभी मैंने बताया 1853, 1855, मतलब डलहौजी का काल। आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड डलहौजी। चलिए नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, एक तरफ इवेंट है, दूसरी तरफ गवर्नर जनरल है, वायसराय है, सुमेलित करना है कौन सी घटना किससे रिलेटेड है, है ना। बंगाल का विभाजन एकदम बड़ा ही पॉपुलर है, आप लोग जानते होंगे, 1905 16 अक्टूबर को एक्शन में आ गया। किसके काल में? कर्जन, कर्जन के काल में। तो बंगाल विभाजन की संबद्धता किससे होगा? लॉर्ड कर्जन, है ना। आप लोगों ने सुना होगा गृह सचिव रिश्ले कहता है कि अविभाजित बंगाल एक शक्ति है, मतलब विभाजन के बाद कमजोर हो जाएगा, है ना। विभाजन के बाद क्या होगा? कमजोर हो जाएगा। तो ये सही है। बंगाल में दोहरा शासन, बंगाल में दोहरा शासन कब? रॉबर्ट क्लाइव, नहीं, 1765 इलाहाबाद की संधि।
ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी का राइट मिल गया। बंगाल का नवाब नजमुद्दौला से निजामत का राइट मिल गया। अब बंगाल क्या बन गई? सॉरी, ईस्ट इंडिया कंपनी एक प्रादेशिक शक्ति बन गई। अब वहां पे शासन भी देना था, रेवेन्यू कलेक्शन भी करना था, तो क्लाइव ने क्या दिया? द्वैत शासन प्रणाली दी। मालूम है सामाजिक सुधार से रिलेटेड कौन है? लॉर्ड विलियम बैंटिक। सती प्रथा को प्रतिबंधित कर दिया 1829, पढ़े होंगे, है ना। और स्थानीय स्वशासन लॉर्ड रिपन 1882, नहीं क्या भाई, नगर पालिकाओं की स्थापना की गई स्थानीय स्वशासन के लिए। यही आपका होगा, मिला सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर आपका 31 है, क्वेश्चन नंबर 30 है, नहीं सॉरी 31। भारत को अंधविश्वासों की धरती मानने वाले कौन से बैंथमवादी थे? भारत को अंधविश्वासों की धरती कहने वाले कौन से बैंथमवादी थे? बैंथमवादी कहने का मतलब क्या? जो तर्कवाद की बात करता है, मानवतावाद की बात करता है, प्रजातांत्रिक विचार की बात करता है, विज्ञानवाद की बात करता है। बैंटिक देख ही सकते हैं। मैटकॉफ समाचार पत्र का क्या मुक्तिदाता, लॉर्ड कैनिंग, यही है तीनों बैंथमवादी जिन्होंने भारत को अंधविश्वासों की धरती माना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 32, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किसके कार्यकाल में हुई? आप लोगों ने पढ़ा होगा, लॉर्ड कर्जन के काल में। कलकत्ता विश्वविद्यालय अधिनियम लॉर्ड कर्जन के काल में, बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन के काल में, कृषि विभाग की स्थापना लॉर्ड कर्जन के काल में, पुलिस व्यवस्था की सुधार के लिए फ्रेजर आयोग का गठन लॉर्ड कर्जन के काल में, पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना। आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड कर्जन। चलिए क्वेश्चन नंबर 33, निम्नलिखित में से कौन सा नवाब 1856 में अवध के ब्रिटिश राज्य में अंग्रेजों द्वारा विलय किए जाने के समय पदच्युत किया गया? 1856 में डलहौजी ने कुशासन का आरोप लगाया और क्या किया? अवध का विलय कर लिया। वहां के नवाब को पदच्युत कर दिया गया। वो नवाब कौन था? आपने खूब सुना होगा, बाजीद अली शाह, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा? बाजीद अली शाह। चलिए नेक्स्ट आपके सामने प्रश्न है, स्ट्रेची आयोग संबंधित था किससे? वर्नाकुलर प्रेस से, अकाल से, शिक्षा से, स्थानीय स्वायत्त शासन से। नहीं, लिटन के काल में स्ट्रेची आयोग का गठन हुआ था, किससे है? अकाल से रिलेटेड है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका, 1857 के विद्रोह के उपरांत इलाहाबाद के एक दरबार में किसने भारत सरकार को ग्रेट ब्रिटेन की सर्वोच्च सत्ता द्वारा अधिकृत किए जाने की घोषणा की?
आप लोगों ने खूब पढ़ा होगा 1857 के रिवोल्ट के बाद अठारह का एक्ट आया और इस एक्ट के तहत क्या किया गया, जो पहले दोहरी व्यवस्था थी, यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स था, बोर्ड ऑफ कंट्रोल था, इसे समाप्त कर दिया गया, नहीं, यानी गृह शासन के संदर्भ में। और तब क्या हुआ, उसके स्थान पे भारत सचिव उसके काउंसिल का गठन हुआ जो ब्रिटिश पार्लियामेंट के प्रति उत्तरदायी होगा। भारत सचिव के काउंसिल में कुल मेंबर की संख्या कितनी होगी? पंद्रह होगी। ठीक है, अब भारत का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी से के हाथ से लेकर किसको दे दिया गया? ब्रिटिश क्राउन को दे दिया गया। अब शासन संचालन ब्रिटेन के माध्यम से होगा। ब्रिटिश क्राउन के प्रतिनिधि को क्या कहा गया? वाइसराय कहा गया, जिसके माध्यम से भारत में शासन का संचालन होगा। फर्स्ट वाइसराय बना कौन? लॉर्ड कैनिंग। यही लॉर्ड कैनिंग महारानी की उद्घोषणा को पढ़कर सुनाता है इलाहाबाद में, जिसमें यह कहा गया क्या कि देशी रियासतों ने, देशी रजवाड़ों ने तूफान में तरंगरोधक का काम किया है। नहीं, अठारह सौ सत्तावन में इन लोगों ने सपोर्ट किया था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, इसलिए हम इन्हें संरक्षण देंगे। अब राज्यों का विलय बंद कर दिया जाएगा। अब इस घटना को सुनने के बाद तो लग रहा होगा कौन? लॉर्ड कैनिंग। इसी ने इलाहाबाद में इस मतलब उद्घोषणा को पढ़कर सुनाया था, है ना। चलिए अब आइए क्वेश्चन नंबर 36, डलहौजी के काल में क्या घटित नहीं हुआ था? डलहौजी के काल में क्या घटित घटित नहीं हुआ था? आपके सामने यही क्वेश्चन है। द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध भी डलहौजी के काल में जानते ही हैं। कलकत्ता से आगरा 1852 टेलीग्राफ लाइन का विस्तार हुआ डलहौजी के काल में। Bombay to Thane railway line का विस्तार 1853 डलहौजी के काल में, है ना। आप ये भी जानते हैं क्या, डाक अधिनियम डलहौजी के काल में। लेकिन दिल्ली विश्वविद्यालय की स्थापना 1922 लॉर्ड रीडिंग के काल में। आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट आइएगा, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, निम्न में से किसने टीपू सुल्तान के साथ श्रीरंगपट्टनम की संधि संपादित की? निम्न में से किसने टीपू सुल्तान के साथ श्रीरंगपट्टनम की संधि संपादित की? सोचिए, हेस्टिंग्स है, कॉर्नवालिस है, ब्लेजली है और डलहौजी है, क्या होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर सैंतीस है आपके सामने, ठीक है। श्रीरंगपट्टनम की संधि 1792, 1792 टीपू सुल्तान के साथ यह संधि होती है। 1792 में बंगाल का गवर्नर जनरल कौन है? कॉर्नवालिस, ठीक है। चलिए आंसर भी हो जाएगा। अगला आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 38, निम्नलिखित अकाल आयोग पर विचार कीजिए और इसमें से देखना है कौन सा है जो आरोही क्रम में है, सिस्टमैटिक है, है ना? मैकडोनाल्ड आयोग, लायल आयोग, कैंपबेल आयोग, स्ट्रेची आयोग। याद रखिएगा ये सभी आयोग की संबद्धता है अकाल से। सभी आयोग की संबद्धता किससे है? अकाल से है, ठीक है। अब यहां अगर आप गौर करेंगे तो कैंपबेल आयोग का गठन हुआ है कब? याद कीजिए, थोड़ा सा ईस्वी सन याद रहना चाहिए। कैंपबेल आयोग आता है 1866 में, 1866 में, ठीक है। इस कैंपबेल आयोग के बाद अगर देखें तो कौन सा आ रहा है? मैकडोनाल्ड, लायल और स्ट्रेची, ठीक है। तो लायल आयोग जो आ रहा है, ये स्ट्रेची आयोग जो आ रहा है वो आ रहा है कब? 1880 में। ये भी अकाल से संबंधित है, ठीक है। दूसरा है लायल आयोग, ये लायल आयोग आ रहा है 1896 में, है ना। और तब बचा आपका कौन? मैकडोनाल्ड आयोग, ये 1900 ईस्वी में, है ना। अब आप आराम से बना सकते हैं, यानी पहला कैंपबेल आयोग, दूसरा कौन? स्ट्रेची आयोग, तीसरा कौन? लायल आयोग, और चौथा कौन? मैकडोनाल्ड आयोग। आप कूट में आराम से मिला सकते हैं, ठीक है। कौन सा होगा आप देख सकते हैं क्या भाई। तो पहला कौन? कैंपबेल, 3, दूसरा कौन? स्ट्रेची, 4, तीसरा कौन? यानी 3 4 2 1, 3 4 2 1, आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, 3 4 2 1। अब अगला देखते हैं हम लोग। अस्थाई बंदोबस्त के अधीन जमा किए गए भू राजस्व में जमींदारों का अंश था। आपने सुना होगा क्या? अस्थाई बंदोबस्त, परमानेंट सेटलमेंट, जिसको क्या कहा गया? इस्तमरारी कहा गया है। बंगाल, बिहार, उड़ीसा में ब्रिटिश भारत के 19% भूभाग में इस व्यवस्था को दिया किसने? कॉर्नवालिस ने, है ना, जिसमें यह प्रावधान था कि रेवेन्यू का 89% कंपनी को मिलेगा और 11% किसको मिलेगा? जमींदार को मिलेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा? 1/11, यही अंश निर्धारित किया गया, ठीक है। Thank you.